दोस्तों नमस्कार। Anil Deshmukh Case में इस वक्त एक बहुत ही बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। आप लोगों को याद होगा कुछ हफ्ते पहले एक CBI की रिपोर्ट को लीक किया गया था, जिसमें दावा किया जा रहा था कि anil deshmukh के खिलाफ में वसूली रैकेट को लेकर कोई भी सबूत नहीं मिले हैं। अब इसे लेकर के CBI की स्पेशल टीम ने anil deshmukh के यहां पर फिर से रेड मारी है। इस बार anil deshmukh के ठिकानों पर छापेमारी क्लीन चिट से जुड़ी उस कथित लीक रिपोर्ट को लेकर जो है की गई है, जिसमें CBI ने कुछ सप्ताह पहले अपने ही इंस्पेक्टर अभिषेक तिवारी और anil deshmukh के वकील आनंद डागा को गिरफ्तार किया गया था, जिसे लेकर महाराष्ट्र से लेकर के दिल्ली तक लगातार बवाल मचा हुआ था। उस तथाकथित लीक रिपोर्ट में यह लिखा हुआ था कि देशमुख के खिलाफ कोई संज्ञेय अपराध नहीं बनता। क्लीन चिट वाली कथित रिपोर्ट के लीक होने के बाद जब CBI के इंस्पेक्टर अभिषेक तिवारी और anil deshmukh के वकील आनंद डागा को गिरफ्तार किया गया तो जांच में पता चला था कि आनंद डागा ने अभिषेक तिवारी को anil deshmukh से जुड़ी CBI जांच की जानकारी उन तक शेयर करने के लिए आईफोन गिफ्ट किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अभिषेक तिवारी 28 जून को पुणे गए थे, वहां उनकी आनंद डागा से मुलाकात हुई थी। वहीं पर डागा ने उन्हें आईफोन गिफ्ट में दिया था। ऐसा भी आरोप लगा था कि तिवारी ने CBI जांच से जुड़े बहुत सारे गोपनीय दस्तावेज anil deshmukh के वकील के व्हाट्सएप पर शेयर किए थे। संज्ञेय अपराध का दोस्तों यहाँ मतलब उस केस से था जिसमें mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर Parambir Singh ने मार्च महीने में देशमुख पर यह आरोप लगाया था कि उन्होंने सचिन वाजे के जरिए mumbai पुलिस पर हर महीने 100 करोड़ रुपए की उगाही का दबाव डाला था। Parambir Singh इस मुद्दे को लेकर बॉम्बे हाईकोर्ट में भी पहुंचे थे। हाईकोर्ट ने तब CBI से इन आरोपों की जो है प्रारंभिक जांच करने और प्रारंभिक जांच में यदि आरोप सही पाए जाएं तो उसके बाद एफआईआर दर्ज करने के लिए कहा था। तो दोस्तों आज फिर से जो CBI की टीम है उन्होंने देशमुख के ठिकानों पर रेड मारी और ये रेड उस रिपोर्ट से संबंधित है जिसमें दरअसल ये दावा किया जा रहा था कि देशमुख का इसमें दरअसल कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। CBI की प्रारंभिक जांच में anil deshmukh के खिलाफ में एविडेंस पाए गए थे और इसलिए CBI ने अप्रैल महीने में उनके खिलाफ में एफआईआर दर्ज भी की थी। तो दोस्तों ये anil deshmukh के ठिकाने पर ये जो बड़ी छापेमारी की जा रही है इसमें वो तमाम सारे एविडेंसेस कलेक्ट करने की कोशिश की जा रही है जिसमें CBI के ही एक अधिकारी जो कि अभिषेक तिवारी थे, जो कि पहुंचे थे anil deshmukh के वकील आनंद डागा से मिलने के लिए, उनसे आईफोन लिया था, जिस तरीके के उन पर आरोप लगे हैं और बहुत सारी जो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन थी इस पूरे के पूरे मामले की वो देशमुख के साथ में, उनके वकील के साथ में दरअसल शेयर की गई थी। तो इस मामले को लेकर CBI की स्पेशल टीम ने देशमुख के ठिकानों पर बड़ी छापेमारी की है। बहरहाल इस छापेमारी को लेकर आपका जो भी पॉइंट ऑफ व्यू है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड पर बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।